हेलो दोस्तो स्वागत आपका अमारी यूटूब चैनल ब्यस नर्सिंग आर्यूचस इन्फोर्मेशन में तो दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जैसे आपको बताएंगे कि आपका एकशाम कब होगा और किस प्रकार से आपको एकशाम देना है एकशाम के लिए PDF नॉट्स पीडिये बुक्स और मॉडल पेप्र आपको किस प्रकार से प्राप्त करने बिलकुल फीरी सब कुछ जानकारी इस वीडियो में हम बताने वाले हैं तो वीडियो का आप लाट तक देखिएगा तब ही आपको सब कुछ जानकारी मिल पाएगी तो दोस्तो जैसे कि आप देख सकते हो RHS की मेन वेबसाइट पर Time Table of BS Nursing Part 5, Second, Third, Fourth और Post BS Nursing and Final एक्जाम का Time Table आ चुका है जैसे हम इस लिंक पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो Next पे जागए आपके पास Download Time Table तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है तो दोस्तो जैसे आप क्लिक कर लेंगे तो आप देख सकते हो राश्तान University of Health Science जेपुर Program of Examination BS Nursing 1st Year, 2nd Year, 3rd Year, 4th Year और Post BS Nursing एक्जाम अप्रेल 2022 तो दोस्तों 1st Year, 2nd Year, 3rd Year, 4th Year और Post BS Nursing का Time Table आपको बताने वाले हैं तो आप देख सकते हो 20 अप्रेल को आपका एक्जाम है सोसियोलोजी का जो की 2nd Year का है उसके बाद आपका 21 अप्रेल को एक्जाम है जो की Anatomy का है और Midwifery and Obestrical Nursing का है जो की 4th Year का है उसके बाद आपका 22 अप्रेल को एक्जाम है Medical Surgical Nursing का जो की 2nd Year का है 23 अप्रेल को आपका एक्जाम है Nutrition and Biochemistry and Community Health Nursing जो की 4th Year का है 25 अप्रेल को आपका एक्जाम है Pharmacology, Pathology and Genetic जो की 2nd Year का है और दोस्तों हम आपको बताएंगी कि आपको तैयारी किस प्रकार से करने है सब कुछ हम आपको बताने वाले है तो आप वीडियो देखते रहिए 20 अप्रेल को आपका एक्जाम है Nursing Foundation 1st Year का और उसके बाद है Nursing Research and Studies जो की 4th Year का है 27 अप्रेल को आपका एक्जाम है Community Health Nursing जो की 2nd Year का है 28 तरुब को आपका एक्जाम है Psychologica और है Management on Nursing Research and Service Education जो की 4th Year का है गुंतिस तरुब को आपका एक्जाम है Communication Education Technology जो की 2nd Year का है 30 तरुब को आपका एक्जाम है Microbiology का और 2 मई को आपका एकजाम है Medical Surgical Nursing Second ज़ो की verstehen का है चार मई को आपका एकजाम है General English का唇 पाज मई को आपका Child Health Nursing धीतितिकां थीयर का एकजाम है 6 मई को आपका Indian leansig f 1981 और 70 मई को आपका Mental Health Services थाड़ेतियर का एकजाम है 9 मई को आपका Introduction to Computer जो की levar एकजाम है तो दोस्तों यह हमने आपको बता दिया फर्स्ट एर सेकंड एर फॉर्थ एर बारे में अब हम बात करते हैं पॉस्ट बेसिस प्येस नर्सिंग के बारे में तो आप देख सकते हो सबसे प्यले नर्सिंग फाउंडेशन का आपका एक्जाम है उसके बाद सोशियोलोजी का एक वर्ष बिसीशिस में तर्फ थार्फ आपका एक्जाम है साइकोलोजी का इंट्रोडेक्शन नर्शिंग अज्टिस का उनटिछ तार्व कि आपका मायकृबाजी इंट्रोडेशन नर्सिंग कम्पेट्रों अच्झारोर को को भी एक्जाम नहीं है दो मेहाब का एक्जामOD म सबोनों मैं सब्सक्राइब और सब्सक्राइब काृप decision का वी सुबै करें tracraft का वजे सबस्टी में करने मुझे declared वेशनका ओम मुझे सब्सक्राइब को है किया हैं कि आपका टाइमींग क्या रहेगा तो बीया सब्सक्राइब नुऩ से जबता हमि को बताए देते हैं आपको पीडिएप नॉट्स पीडिएप बुक्स आपको विल्कुल फ्री तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यह हमारा टेलेग्राम गुरूप है इस पर आप बेस नर्सिंग एमेस नर्सिंग डिमल्ट बीमल्ट पेरामेडिकल एनम जी एनम सभी के यह आप पर पीडिएप नॉट्स पीडिएप बुक्स आपको विल्कुल फ्री में मिलेंगे तो जैसे आप अमारे टेलेग्राम गुरूप पर जोइन होगी तो आपको फाइल फर क्लिक कर देना है तो आप देख सकते हैं हमने टाइम टेबल भी डाल रखा है और यह आप न चेले सकते हैं इसके लिए आपको अमारे टेलेग्राम गुरूप पर जोइन हो जाना लिंक सकते हूं उनका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया उन पर भी बहुत शींदर अपको मिलते रहती हैं तो यहां से आप फीडिएप नॉट्स पीडिएप बुक्स डाउनलो करके बता सकते हों और दोस्तों हम आपको बता दे कि आपका बेस नर्सिंग फर्स्ट एर सेकंड एर फॉर्ट एर का एकजाम फोरम अभी चालूए जिन स्टुडियों अभी तक फोरम फिल नहीं कि फोरम कर सकते हों आप देख सकते हों नॉर्मल फेस के साथ आप 25 मार्च से ए सबने करने का करती उसटेब नहीं जरूर हैं और देख सकते हों लिंक डिस्क्रिशन में दिया गया है सब को जानकर आप कोसमी इसटेब आइस्टेब बता रखी हैं तो आप यह जरूरूर बढ़ दिजी आपका मैने एक जाम का जो कि बिएस सब्स एड़ुड नाई किया जाएगा तो दोस्तो अब हम बात करते हैं आपका कांसलिंग के बारे में कि ऐलॉट में लेटर कब आएगा बढला suis पॉस्ट बैरसे बिस नर्सिंग औरрь मेस नर्सिंग का तो ओप देख सकते हैं हमने नर्सिंग पर क्लिक कर दिया आप पर से लिगार्डिंग कोई भी नौटिस अभी तक नहीं आया हैं तो दोस्तों हम आपको बता दि कि आपका अलोट में लेटर अभी तक नहीं आया हैं जैसे फ्रकार से आपको तो आपको किसी भी इस्टेने की दुकान पर चला जाना और फॉरम लेना है फिटनेस का उसके बाद आपको गोरेंट और श्पिटर में चला जाना है और गोरेंट डॉक्टर का आपका सिगनेचर उसमें करवाने हैं तो आपका कांसलिंग में पार्टिसिपेट करेगा वही स्टुडेंट सेकंड कांसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकता है अमने पहले ही बता रखाता कांसलिंग की परोसेज और जिन स्टुडेंट को कोले नहीं मिला फास्ट राउंड में तो उनको सेकंड कांसलिंग में कोलेज मिल सकता तो वो इस्टुडेंट सेकंड कांसलिंग में पार्टिपर जरूर ले सकते हैं बड़ जिनों ने बस्ट कांसलिंग में पार्टिपर नहीं लिया वह भी सेकंड कांसलिंग में पार्टिपर नहीं लाई सकता हैं तो दोस्तों हम आपको बता दें ब्यास नर्सिंग पॉस्ट ब में लेट रहे हम आपको बता सके और सेकंड कांसलिंग के बारे में भी आम आपको बता सके अगर आप कोलेज का फ्रेंट निकालना चाहते हो आपने कौन-कौन से फॉलेज की फिल किये तो उसके लिए फिल कॉलेज फ्रिप्रेंस पर आपको क्लिक कर देना और आप प्रेंट कर अपने पास रख सकते हों ताकि आपको पता ऩहें किस प्रकार की हो सब कुछ आपको वने आपको यूटूब चेनल पर जाकर Direction में दिया गया है तो आपको किसी प्रकार की कोई बंटी फोरम पील करने में और आपको तैयारी कर ले नहीं है डेलग्राम गुरूप पर आपको परवाइड कर रखे हैं और इस चैनल पर आपको बीएस नर्सिंग सभी परकार की न्यूज एंटरपेट मिलती है जैसे एक्जाम से रिलुट इस चैनल पर मिल जाती है तो आप जरूरू से ज्यादा से जाएर करें ताकि उनको भी हल्फ हो सकें तो दोस्तो आज इस डूडियों में हमने बात कर ला आपको प्रकाश लेना विल्कुल फिरी और हमने आपको टाइम टेबिल बता दिये कब कब आपका एक्जाम है तो एक्जाम के लिए पीडेव नौर्स वीडेव बुक्स मॉडल पेपर आप डाउनलोड कर लीजिए विल्कुल फिरी टेलिग्राम से अगर अभी तक आपने एक आपको पेश गुरूप टेलिग्राम गुरूप पर जोएन जये लिंक डिस्क्रिप्सिन में धिया गया